हाँ जी, तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने वीडियो के टॉपिक को जानते हैं और फिर जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू।
हाँ जी, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आज हमने जो है वो केनरा बैंक की ऑफिशियल website को ओपन किया हुआ है। सो फ्रेंड्स, इसका मतलब जो है आज की हमारी जो वीडियो होगी वो केनरा बैंक के ऊपर ही होने वाली है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने वीडियो के टॉपिक को ही जानते हैं। तो दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक होगा इन्वेस्टमेंट, बट इन्वेस्टमेंट होगी जी इंस्टॉलमेंट में। जी हाँ दोस्तों, बहुत से ऐसे हमारे व्यूअर्स हैं जो ये चाहते हैं कि एक ऐसी इन्वेस्टमेंट प्लान के बारे में बताया जाए जिसमें हम मंथली इन्वेस्ट करें अगर हमारे पास बल्क में पैसा नहीं है तो। तो दोस्तों आज मैं आपको केनरा बैंक में ऐसी ही एक इन्वेस्टमेंट स्कीम के बारे में बताऊंगा जिसमें आप क्या कर सकते हैं, इंस्टॉलमेंट में जो है वो अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, टॉपिक आपको पता चल चुका है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बता दूं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल GdTechy को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। तो देखिए दोस्तों, मैंने केनरा बैंक की ऑफिशियल website को ओपन किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको वही स्कीम के बारे में बताता हूं। दोस्तों स्कीम है जी आरडी, रेकरिंग डिपॉजिट। जी हाँ दोस्तों, बैंकिंग फील्ड की सबसे पुरानी स्कीम में से एक, जिसमें हम क्या कर सकते हैं, हर महीने अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों आरडी में इन्वेस्ट करने से पहले हमें क्या करना होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट को ही जानना होगा। तो देखिए राइट हैंड साइड आपको एक कॉलम मिलेगा, मैं रेट्स पे क्लिक करता हूं। रेट्स पे क्लिक करने के बाद इंटरेस्ट रेट, देखिए दोस्तों हमारे सामने क्या होगा जी, रेट ऑफ इंटरेस्ट का जो है वेब पेज खुल के आ जाएगा, deposit account as per RBI format. अब आप सोच रहे होंगे कि मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट तो चेक कर रहा हूं टर्म डिपॉजिट वाले। दोस्तों बिल्कुल सही बात है, रेकरिंग डिपॉजिट के ऊपर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट एप्लीकेबल होते हैं वो टर्म डिपॉजिट वाले ही होते हैं। तो देखिए जैसे मैं नीचे आता हूं, नीचे आने के बाद हमारे रेट ऑफ इंटरेस्ट है जी, रेट ऑफ इंटरेस्ट रिवाइज हुए हैं सतारह एक दो हजार बाईस से। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप रेकरिंग डिपॉजिट में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कम से कम आप दो साल के लिए करिए, आप लॉन्ग पीरियड में मत जाइएगा। उसका कारण क्या है कि अगर आप पंद्रह साल दस साल की इन्वेस्टमेंट स्कीम के बारे में सोच रहे हैं मंथली इन्वेस्ट करने के लिए, फिर आप म्यूचुअल फंड या पीपीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए सोच रहे हैं तो फिर आपके लिए आरडी बढ़िया है। तो मैं दो साल के लिए बताता हूं। देखिए, two year and above to less than three years, rate of interest कितना है जी 5.10 और सीनियर सिटीजन्स के ऊपर 5.60। अब हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट तो जान लिया। अब हम क्या करते हैं, जल्दी से ये जानने की कोशिश करते हैं कि अगर हम मान लीजिए पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं, किसी तरीके से पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर दें दो साल के लिए, तो हमें कितनी मैच्योरिटी वैल्यू मिल जाएगी। तो देखिए दोस्तों, मैं क्या करूंगा, सबसे पहले आरडी कैलकुलेटर को ओपन करूंगा। तो मैं आरडी कैलकुलेटर ओपन करता हूं पहले। देखिए दोस्तों, हमने आरडी कैलकुलेटर को ओपन कर लिया है। मान लीजिए हम इन्वेस्ट कर रहे हैं कितना, देखिए मैं फिल करता हूं फाइव थाउजेंड, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमारा वो कितना है जी फाइव पॉइंट वन, और जो टाइम पीरियड है वो कितना है जी दो साल का। तो देखिए दोस्तों, अगर आप किसी तरह से पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर लेते हैं और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो है जी 5.1% के हिसाब से, दो साल के बाद आपको कितनी मैच्योरिटी वैल्यू मिलेगी, आपकी जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी वो होगी जी एक लाख बीस हजार रुपए, और जो एवरेज ब्याज होगा वो कितना होगा जी six thousand five hundred and sixty one rupees, और टोटल वैल्यू मिल जाएगी one lakh twenty six thousand five hundred and sixty one rupees. So दोस्तों, अगर आप किसी तरह से as a senior citizen invest कर लेते हैं, मतलब आपके घर में कोई सीनियर सिटीजन है, आप उनके बिहाफ पर इन्वेस्ट करते हैं, तो देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा 5.6%। तो आप देख सकते हैं आपकी जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी वो कितनी होगी जी एक लाख बीस हजार रुपये, और जो ब्याज होगा वो कितना होगा जी seven thousand two hundred and twenty two rupees, और टोटल वैल्यू कितनी बन जाएगी one lakh twenty seven thousand two hundred and twenty two rupees. So देखा दोस्तों, कितनी आसानी से आज हमने केनरा बैंक में ये जान लिया कि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि मंथली इन्वेस्ट किया जाए, तो आप किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सो इस वीडियो में इतना ही।